नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। गुजरात में चुनाव की अभी घोषणा नहीं हुई है, अधिसूचना जारी नहीं हुई है, लेकिन चुनाव प्रचार एक तरह से कहिए चरम पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिन की गुजरात यात्रा पर थे। उसके अलावा अरविंद केजरीवाल जाते रहते हैं। कांग्रेस की तरफ से सन्नाटा है। कांग्रेस ये चुनाव लड़ रही है, लड़ेगी कि नहीं, ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। उसकी जो भारत जोड़ो यात्रा है वो भी गुजरात से होकर नहीं जा रही है। तो इससे समझ, गुजरात में कांग्रेस पार्टी का कोई राष्ट्रीय नेता अभी तक गया नहीं है। तो इससे आप कांग्रेस की हालत का गुजरात में अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक सर्वेक्षण हुआ है, सर्वेक्षण किया है मैट्राइज न्यूज़ कम्युनिकेशन नाम की सर्वेयर कंपनी है, इलेक्शन सर्वे करती है, बड़ा सटीक सर्वे करते हैं। इनके पिछले सर्वे जो है, चाहे उत्तर प्रदेश का हो, बंगाल का हो, ये सही साबित हुए हैं। तो इसलिए इनका, इनके सर्वे पर थोड़ा और दूसरे सर्वेक्षणों से ज़्यादा भरोसा है। तो एक से दस सितंबर, थोड़ा पुराना हो गया, एक से दस सितंबर के बीच में ये सर्वेक्षण किया गया और उसमें जो नतीजे आए हैं, तो एक तो जो चुनाव का नतीजा जो बता रहे हैं वो मेरे हिसाब से तो बड़ा स्वाभाविक है, उसमें कोई बड़ा उलटफेर दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन कुछ और मुद्दों पर, सवालों पर जो जवाब आए हैं वो थोड़ा चौंकाने वाले हैं। और उनकी बात करें उससे पहले ज़रा कांग्रेस पर नज़र डाल देते हैं। कांग्रेस के बारे में पूछे गए सवालों के क्या जवाब किस तरह से मिले, इससे आपको अंदाज़ा लगेगा कि कांग्रेस पार्टी की हालत क्या है। गुजरात जो ऐसा प्रदेश है जहां भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दो ही पार्टियां हैं और लंबे समय से हैं। इतने लंबे समय से बीजेपी के सत्ता में होने के बावजूद, यानी 1990 में बीजेपी और चिमन भाई पटेल की जनता दल की साझा सरकार बनी थी और उसके बाद से 95 से लगातार बीजेपी की सरकार है, बीच में डेढ़ साल को छोड़ के जब प्रेसिडेंट रूल और शंकर सिंह वाघेला कुछ समय के लिए मुख्यमंत्री बने थे, तब से लगातार बीजेपी, तो एक तरह से कहिए 90 से जोड़िए अगर आप तो 32 साल से, और ये एक डेढ़ साल निकाल दीजिए तो 30 साल से बीजेपी गुजरात में सत्ता में है। इसके बावजूद एंटी इनकम्बेंसी कहीं दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही, बल्कि उल्टा है। सबसे बड़ी है, मतलब एकमात्र विपक्षी पार्टी जो कांग्रेस पार्टी है, उसके प्रति एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा है। तो लोगों से सवाल पूछा गया कि गुजरात में कांग्रेस का विपक्षी दल, मुख्य विपक्षी दल के रूप में जो भूमिका रही है, जो कामकाज रहा है, उसको आप कैसा मानते हैं?
56 परसेंट लोगों ने कहा कि बहुत ही खराब। इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए 30 साल 32 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद अगर जो प्रमुख दावेदार है सत्ता की, उस पार्टी के बारे में लोगों की ये राय हो तो उसका क्या होगा चुनाव में, इस ये कोई बताने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए किसी रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 26 परसेंट लोग हैं जो संतोषजनक मानते हैं और 16 परसेंट लोग हैं जो बेहतर मानते हैं। तो केवल 16 परसेंट गुजराती मतदाता कांग्रेस पार्टी के कामकाज को बेहतर मानते हैं। एक सवाल पूछा गया, क्योंकि आम आदमी पार्टी बड़ा हल्ला मचा रही है, बड़े विज्ञापन आ रहे हैं, भगवंत सिंह मान, अरविंद केजरीवाल के लगातार दौरे हो रहे हैं, चार्टर्ड प्लेन से लगातार जा रहे हैं अरविंद केजरीवाल और बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं। उनकी पार्टी की बात सुनिए तो लगता है कि बस शपथ लेने की देर है उनके मुख्यमंत्री की, बाकी सरकार तो बन चुकी है। तो जिस तरह के दावे हो रहे हैं कि हम तो बीजेपी से आगे निकल चुके हैं, ज़्यादा आगे नहीं निकल पाए हैं, थोड़ा ही आगे निकल पाए हैं, थोड़ा और आप लोग जोर लगाइए तो बहुत आगे निकल जाएंगे, बीजेपी घबराई हुई है, बीजेपी डरी हुई है, तमाम तरह के बयान आ रहे हैं। लेकिन ये बयान आम आदमी पार्टी के आम बयान है। हर चुनाव में इस तरह के बड़े-बड़े दावे और बड़े-बड़े झूठ बोलने में उनको महारत हासिल है। लेकिन लोगों से पूछा गया जब गुजरात के कि क्या उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी के आने के कारण गुजरात में ये मुकाबला, चुनावी मुकाबला त्रिकोणीय हो सकता है, ट्रायंगुलर हो सकता है, तो उनका जवाब सुनकर आपको थोड़ा आश्चर्य होगा। 78% लोगों ने कहा कि ये मुकाबला, मुख्य मुकाबला जो है वो बीजेपी और कांग्रेस में ही होगा। तो क्या आम आदमी पार्टी इसको ट्रायंगुलर बना सकती है? 4% लोगों ने कहा कि बना सकती है। 7% लोगों ने कहा, 7%, 4% ने कहा बना सकती है, 7% ने कहा कि कुछ चुनाव क्षेत्रों में, कुछ विधानसभा क्षेत्रों में ट्रायंगुलर बना सकती है। यानी कुल मिलाकर जो उम्मीदवार स्थानीय रूप से थोड़ा मजबूत होगा, अलग-अलग पार्टियों से आए हैं या स्थानीय स्तर पर उनका प्रभाव रहा है, तो वो थोड़ा फाइट में आ सकते हैं। बाकी आम आदमी पार्टी का गुजरात के चुनाव में कोई लेना देना उसका है नहीं, कोई काम है नहीं। कांग्रेस के बारे में ये भी पूछा गया एक सवाल कि क्या भारत जोड़ो यात्रा जो राहुल गांधी निकाल रहे हैं उसमें गुजरात को न शामिल करना गलती थी या सही था? 58% लोगों ने कहा कि बहुत बड़ी चूक हुई है कांग्रेस से। अगर यहाँ से यात्रा निकलती, मतलब ये था कि निकलती तो शायद उसका फ़ायदा मिलता, लेकिन कांग्रेस पार्टी ये मौका चूक गई है। फिर एक सवाल था कि डबल इंजन की सरकार है 2014 से, केंद्र में भी है, राज्य में भी है, उसका कुछ फ़ायदा मिला है? चौवालीस परसेंट, फोर्टी फोर परसेंट ने कहा कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है, 32% ने कहा कि कुछ हद तक फ़ायदा मिला है और 22% लोगों ने कहा कोई फ़ायदा नहीं मिला है। तो जाहिर है कि ये भाजपा विरोधी वोट है, कांग्रेसी वोट है, लेकिन आप देखिए कांग्रेस का लगभग 40 फीसदी के आसपास वोट शेयर है गुजरात में, उससे थोड़ा ऊपर ही है। इसके बावजूद सिर्फ 22 परसेंट लोग ऐसा कह रहे हैं कि डबल इंजन की सरकार का कोई फ़ायदा नहीं मिला है। यानी कांग्रेस के समर्थकों में भी ऐसा वर्ग है 17, 18, 19 परसेंट का जो मानता है कि डबल इंजन की सरकार का फ़ायदा मिला है। तो ये ये फिर कह रहा हूँ, बत्तीस साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद अगर ये रिजल्ट है तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए। लेकिन जिस सवाल के जवाब ने मुझे सबसे ज़्यादा चौंकाया, जिस सवाल के जवाब में सबसे नई बात सामने आई, जो भारतीय राजनीति के लिए एक एक जो है उदाहरण के रूप में है, पूछा गया कि आपका वोट किस बात से, किस मुद्दे से, किस चीज़ से सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा। तो गुजरात के लोगों को सुन, सुनिए, 44 परसेंट ने कहा कि नरेंद्र मोदी के नाम पर। आप देखिए, नरेंद्र मोदी गुजरात के लोगों के दिल में बसते हैं। ये जो आम आदमी पार्टी के लोग जो है और और उनके समर्थक सभा शुरू होने से पहले की खाली कुर्सियाँ दिखाकर कहते हैं देखिए ये मोदी जी की सभा होनी थी, यहाँ कोई आया नहीं इसलिए कैंसिल हो गई। कोई बताता है कि आ, उन्होंने बोलना शुरू किया, लोगों ने जाना शुरू कर दिया सभा ख़त्म होने का वीडियो दिखा के। 44 परसेंट का कहना है कि मोदी के नाम पर वोट देंगे। केवल 19 परसेंट ने कहा कि राज्य सरकार के कामकाज पर वोट देंगे और 11 परसेंट ने कहा कि विधायकों के काम पर वोट देंगे। तो इससे जो होल्ड है बीजेपी का गुजरात पर, जिस तरह का वर्चस्व है बीजेपी का गुजरात पर, उसका अंदाज़ा लगता है इस सर्वे से। लेकिन ऐसा नहीं कि सब कुछ बीजेपी के लिए अच्छा ही अच्छा है। बीजेपी पिछले चुनाव में यानी 2017 के विधानसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा पिटी थी सौराष्ट्र में, और इस बार भी जो है सर्वे का नतीजा कहता है कि उसने अपनी स्थिति को इम्प्रूव तो किया है, लेकिन अब भी अगर चार हिस्सों में गुजरात को बांटा है सर्वे के लिए, सौराष्ट्र, उत्तर गुजरात, मध्य गुजरात और दक्षिण गुजरात, इनमें से सबसे कमज़ोर जिस क्षेत्र में है बीजेपी वो है सौराष्ट्र। लेकिन वहाँ पहले से स्थिति बेहतर हुई है, कांग्रेस की स्थिति पहले से ख़राब हुई है। लेकिन अच्छी बात बीजेपी के लिए ये है कि इन चारों क्षेत्रों में बीजेपी का वोट परसेंटेज और सीटें दोनों बढ़ रही है। कांग्रेस पार्टी जो 2017 के चुनाव में जो रिजल्ट आया था उससे 23 सीटें, 23 सीट्स जो है वो हार रही है। उनमें से 18 सीटें बीजेपी जीत रही है, पाँच सीटें अन्य के खाते में जा रही हैं। तो अब ये इस चुनाव की सबसे बड़ी कहानी है।
कि पाँच सीटें जो अन्य के खाते में जा रही हैं, उसमें छोटी पार्टियाँ हैं गुजरात की, एनसीपी है जिसके एक या दो एमएलए हर बार आते ही हैं, और उसी में है आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी की सीटें आने की गुंजाइश संभावना लगभग नहीं के बराबर है। ज़ीरो से वन या ज़ीरो से टू समझिए, तो ज़ीरो से वन को और ज़ीरो से टू को ज़ीरो ही समझिए। ये एक महीने पहले का माहौल है। अभी प्रधानमंत्री के दौरे हो चुके हैं, गृह मंत्री अमित शाह का दौरा हो चुका है, पार्टी लगातार एक्शन मोड में है और चुनाव आते आते जिस तरह से जो जो कौशल है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह में चुनाव को पलटने का, और ये तो उनका अपना गृह राज्य है। यहाँ तो वो हर गली नुक्कड़, हर हर नट बोल्ट को जानते हैं, कहाँ किसको कसना है, किसको ढीला करना है। तो इसलिए उनके लिए गुजरात का चुनाव मुश्किल नहीं है। लेकिन आप अगर भारतीय जनता पार्टी की तैयारी देखेंगे, उस, उसका जो चुनावी अभियान चल रहा है उसको देखेंगे, ऐसा लगेगा जैसे पार्टी पहली बार चुनाव लड़ रही है। यही बीजेपी की खूबी है कि वो किसी लड़ाई को, लड़ाई से मतलब चुनावी लड़ाई को हल्के में नहीं लेती। हम जीत रहे हैं ये सोच के घर नहीं बैठेंगे, हम जीत रहे हैं तो उससे बेहतर कैसे जीत सकते हैं, जो जितनी सीटें आने वाली हैं उससे ज़्यादा कैसे आ सकती हैं, कौन सी सीटें ऐसी हैं जो बहुत कम मार्जिन से जिनके हारने की उम्मीद लग रही है, उनको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अभी जो जो नतीजा आ रहा है उसके हिसाब से बीजेपी को एक सौ बयासी में से 117 सीटें मिलने की संभावना नज़र आ रही है। कांग्रेस चौवन सीटें जीतती हुई दिख रही है और अन्य के खाते में 11 सीटें जा रही हैं। तो ये ये जो पाँच कांग्रेस से जा रही हैं और छः पहले थी, तो 11 सीटें अन्य के खाते में जा रही हैं। लेकिन वोट परसेंटेज जो है वो कांग्रेस का घट रहा है हर क्षेत्र में, चारों क्षेत्रों में घट रहा है, सीटें भी घट रही हैं और बीजेपी का चारों क्षेत्रों में बढ़ रहा है। तो सौराष्ट्र सौराष्ट्र की मैंने बात की, सौराष्ट्र बीजेपी का अब भी सबसे कमज़ोर पक्ष है, यानी तुलनात्मक रूप से यहाँ सबसे कम वोट मिल रहे हैं बीजेपी को 48.6 परसेंट। और जाहिर है कि इसी क्षेत्र से कांग्रेस को सबसे ज़्यादा वोट मिल रहे हैं 40.2 परसेंट। उसके अलावा बाकी क्षेत्रों में इससे कम ही वोट है। बीजेपी को सबसे कम सौराष्ट्र से मिल रहा है, सबसे ज़्यादा 55 परसेंट के ऊपर मिलने की संभावना है दक्षिण गुजरात से। तो दक्षिण गुजरात आपको मालूम है कि आदिवासी इलाका है। ये जो राष्ट्रपति चुनाव में द्रौपदी मुर्मू जी को राष्ट्रपति बनाने का फैसला हुआ, उसका संदेश आदिवासियों में गया है, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो बीजेपी के लिए गुजरात जीता हुआ चुनाव है, लेकिन बीजेपी ऐसे चुनाव लड़ रही है जैसे उसका सब कुछ दांव पर लगा हुआ हो।
इसीलिए बीजेपी जीतती है। ये जो मोदी शाह के दौर में बीजेपी का ये नया रूप दिखाई दे रहा है, वो इसीलिए है कि बैठना नहीं है, लगातार एक्शन मोड में रहना है। कुछ भी करते रहो, ज़मीन पर कुछ ना कुछ कार्यक्रम चलते रहना चाहिए। तो मंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, विधायक हो, कॉरपोरेटर हो, पंचायत सदस्य हो, सबको लगे रहना है। तो गुजरात का चुनाव नो ब्रेनर की तरह है, वहाँ वहाँ कोई लड़ाई नहीं होने जा रही। जो आम आदमी पार्टी बताने की, दिखाने की कोशिश कर रही है कि बड़ी तगड़ी लड़ाई है और उसके जाने से पूरा समा बदल गया है, और बड़ी उम्मीद थी सूरत से आम आदमी पार्टी को, सूरत में कुछ नहीं मिलने जा रहा है आम आदमी पार्टी को। ये सही है कि चूँकि इस चुनाव में लगभग सभी सीटों पर लड़ेगी आम आदमी पार्टी, इसलिए उसका वोट परसेंटेज ज़्यादा होगा थोड़ा, वो 10 से 12 परसेंट के बीच में हो सकता है और चुनाव आते आते हो सकता है 1-2 परसेंट और बढ़ जाए, लेकिन वो सीट में कन्वर्ट नहीं होता। किसी भी राज्य में किसी भी पार्टी के लिए सीट में कन्वर्जन जो है वोटों का शुरू होता है 20-22 परसेंट के थ्रेशोल्ड के ऊपर जब पार्टी जाती है। तो गुजरात से आम आदमी पार्टी के लिए बहुत बुरी खबर है कि उसका जो दावा है, आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल का जो सपना है, वो जो दिवा स्वप्न है, वो चकनाचूर होने वाला है बहुत जल्दी। और आम आदमी पार्टी को चुनाव के आखिर में इस बात की गिनती करनी पड़ेगी कि उसके कितने उम्मीदवारों की ज़मानत बची, कितने जीते की गिनती करने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए एक हाथ की पांच उंगलियां भी ज़्यादा हैं। तो इसलिए कितने की ज़मानत बची ये ये ज़रूर जो है मुझे लगता है कि हाथ की उंगलियों पर ही गिना जा पाएगा। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।